हाई, बोडी बेलिंग कर शाओ के आपको, तो फिर अपने स्टेरोइट नाम तो सुनाई होगा, जी हाँ, जो बोडी बेलिंग करता है, नेचरली बोडी एक डेवलाप होने में, मस्कुलर बनने में 6-7 यर्स लग जाते हैं, लेकिन आजकल मार्केट में बहुत सारे मेडिसिन जिसको हम स्टेरोइट मोंते हैं, जिसको खाने के फॉर्म में या इंजेक्शन के फॉर्म में बोडी में इंसर्ट करवाया जाता है, उससे होता क्या है, उससे आपको 7-8 मंत में मस्कुलर बोडी मिल जाती है, लेकिन क्या ये सच में सही है, बिलकुल सही नहीं है, क्योंकि ये टोटली एक artificial technique के body को develop करने ही, 1930 में इस steroid को बनाया गया था, muscular बनाने के लिए, लेकिन अभी market में बहुत सारे duplicate products available है, जिस products को बहुत आदमी, जो gym join करते हैं, वो उस medicine को लेते हैं, अपने body को muscular बनाते हैं, तो body बाहर से तो देखने में बहुत first class दिखता है, लेकिन अंद धिरे-धिरे decrease होते जाते हैं, और मैं आपको और एक information बता दू, जो इस steroid को लेते continuously, boost में अचे 95% bodybuilders, heart attack या stokes से death हो जाते हैं इनके,